एक लॉयर एक औरत को मर्डर के चार्जे से प्रोटेक कर रहा है इस मर्डर मिस्ट्री में कुछ ऐसी सिजुएशन आती है जिसे सब कुछ वो डाउट करता है हेलो फ्रेंट्स आज के हमारी मुवी पॉडी ओफ इविडेंस इन 1993 की एक मर्डर मिस्ट्री मुवी है इस मुवी में इसके अलग-अलग टन्स हमें लास तक हुक्ट रखते है वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सबसे रिक्वेस्ट करना चाहता हो अगर आप को वीडियो पसनाता है तो प्लीज लाइक और कमेंट जरूर कर दीजेगा इसे चैनल को सपोर्ट मिलता है अब बिना किसी देरी के वीडियो स्टार्ट करते है मुवी स्टार्ट होती है और रात में एक आदमी मरकर पड़ा हुआ है यह हम देख सकते हैं वो उसकी खुद की इंटिमेट होने की टेप देख रहा था सुबा होने पर यह मर्डर रिपोर्ट होता है सब पुलिस वेगरा वह इन्वेस्टिकेशन करने के लिए पोचते हैं थोड़ी देर में कोड का अपॉइंटेड लॉयर भी वहाता है इसे फिर डॉक्टर से पता जलता है कि डेट का रिजन हार्ट अटेक था क्राइम सीन एक बेडरूम है बेड को कफ किया गया था इसकी निशान वा है जिसका मर्डर हुआ है उसका नाम है एंडरू मार्श कल रात उसकी डेट थी उसकी डेट के साथ उसने टेप बनाई थी बेड पर ये टेप वो देख रहा था तभी उसका मर्डर हो चुका था एंडरू किसको डेट कर रहा था इसकी इंफर्मेशन एंडरू की सेक्रेटरी को होती है सेक्रेटरी का नाम जोएना है जोएना यहा आती है और कहती है कि एंडरू की गल्फेंड ने उसे मार डाला अब इस girlfriend का नाम Rebecca है Andrew का funeral जब चलता है तो वहाँ Rebecca भी है सब लोग उसे ही दोशी मानते है उसे घिनोनी नजरों से देखते है क्योंकि Andrew और Rebecca में एक बड़ा सा age difference था सब लोग को लगता है कि सिर्फ Andrew के पैसों के लिए ही उसके साथ थी इसी funeral पे ही Rebecca को मिलने के लिए लोयर आता है इस लोयर का नाम Frank है Frank उसे कहता है कि शायद पुलिस तुमें चार्ज कर सकते है Rebecca बोलती है कि मैंने उसका murder नहीं किया था जो भी लोग समझते हैं ये सब गलत है उसकी age कभी भी मेरे लिए problem नहीं था मैं उसे प्यार करती थी मैं उसे क्यों मारूंगे अब Frank Rebecca का लोयर बन जाता है रात में Frank अपनी family के साथ dinner कर रहा था उसकी wife को भी यही लगता है कि Rebecca Andrew के साथ सिर्फ उसके पैसों के लिए थी अगले दिन Rebecca को police investigation के लिए बुलाते है अब Robert Rebecca से पूछता है जिस रात तुम Andrew के साथ थी क्या तुम दोनों intimate हुए थे इसे वह हा कहती है वो Andrew के heart condition के बारे में उसे कहता है Rebecca कहती है कि मुझे पता नहीं था कि उसे कोई heart condition भी है Andrew ने यह सब उसे छुपा कर रखा था Robert पूछता है क्या तुमने कभी cocaine यूज किया है वो गे ठीक नहीं Robert के पूछने का reason यह था जिस रात Andrew की death हुए उस रात उसने cocaine लिया था इन्हें लगता है कि Rebecca ने जबरदस्ती Andrew को cocaine दिया था उसे already heart condition थे उसने cocaine भी ले लिया तो इससे वो जल से जल मर जाएगा heart attack इसी वज़े से आया था उन्हें लगता है कि Rebecca ने जान बूज कर Andrew को मार डाला वो उसके साथ intimate हुए और उसे cocaine लिया इस सब से Andrew के heart पर लोड आया और वो मर गया Rebecca का lawyer Frank उसे कहता है कि अब हम यहां से चलना चाहिए वो जादा answer नहीं देना चाहते है पर अचानक से Rebecca को arrest कर लिया जाता है Frank Robert से पूछता है कि यह तुम क्या कर रहे हो Robert कहता है कि यह case strong है Rebecca के पास एक बड़ा सा motive था मरने से पहले Andrew ने अपनी will change की थी according to that Andrew की मर जाने के बाद 8 million dollars Rebecca को मिलने वाले है इसके बारे में Frank को पता नहीं था थोड़ी दर में Frank Rebecca की बेल करा लेता है उसे कहता है तुमारे पास एक अच्छा motive था इसी वज़े से case strong हो चुका है Rebecca को इस बारे में कोई भी clue नहीं है वो पुछते ही कि यह क्या था Frank surprised होता है और फिर कहता है कि Andrew के will के according तुम्हें 8 million dollar मिलने वाले है वो फिर से कहती है कि मैंने उसे नहीं मारा उसे तु will के बारे में पता ही नहीं था Frank कहता है कि अब Robert तुमारे अगेंस तुमारे character पर सवार उठाएगा Rebecca कहती है कि हम जो भी कर रहे थे एक दुसरे से पैर करते थे इसलिए कर रहे थे Rebecca और Andrew handcuffs लगा कर intimate हो रहे थे Rebecca कहती है कि मैंने किसी भी चीज के लिए उसे कभी भी force नहीं किया था जो वो चाहता था वही हम हमेशा करते थे Nixon में हम देख सकते है कि Robert Frank के office में उसे meeting करने के लिए आया हुआ है यहावर Andrew की secretary Joanna भी present है Joanna Frank से कहती है यह सब हमेशा Rebecca का plan था उसने खुद बहुत बार Rebecca को drugs करते हुए देखा है Joanna एक बड़ी सी witness बन सकती है तो यह सब सुनकर Frank बहुत यह चीर जाता है और directly Rebecca के पास आता है उस कहता है कि तुम्हें मुझे सब कुछ सच सच बता देना चाहिए था अब पुलिस के पास evidence है Joanna testimony भी देगी Rebecca उसे शान करकर एक जगा पर लेकर आती है यह एक shop है जहाँ पर सब natural medicines मिलते है वो एक medicine उसे दिखाती है जो actual में cocaine की तरह ही दिखती है वो गयती है कि मुझे cramps की विमारी है इसलिए मैं हमेशा है medicine लेती रहती हूँ Frank को सच पता चल चुका है तो वो भी जेन की सास लेता है इसी shop में acupuncture की therapy भी जलती है ये therapy Rebecca कर रही थी तो Frank उसे notice करता है उसे घर drop करने के लिए भी आता है जाते जाते कहता है ये case जितने के लिए मैं जान लगा दूँगा इसके बाद directly हमें court की hearing दिखाई जाती है जूरी के सामने Robert कहता है कि Rebecca बहुत ही घटिया हो रहत है इसने एक बुड़ा आदमी देखा उसका bank balance देखा तो सब चीज से calculate करकर उसे target किया उसने उसे मार डाला अब उसके सब पैसे उसे मिलने वाले हैं उसके बाद Frank जूरी से कहता है जिस तरह से case लग रही है उस तरह से नहीं है लोग किसी चीज को देखते है और उसके बारे में opinion create करते है सब जूरी को वो इस case को objective ले देखने के लिए कहता है इसके बाद forensic के doctor को बुलवाय जाता है Robert उनसे बुछता है कि Andrew की death किस तरीके से हुई थी doctor कहते है कि cocaine की वज़े से हुआ था पर उन्होंने खुद ये नहीं लिये थे उनके पास एक nasal spray था जिसमें हुआ medicine रखते थे इसमें cocaine डाल दी गई थी और उसी वज़े से उनकी death हो गई already उन्हें heart condition थी और इसमें cocaine ये deadly combination बन गया doctor कहते है कि जब Andrew की death हुई तब उसके हाथ में हत करिया थी इसमें frank objection लेता है कहता है कि Andrew के हाथ पर marks थे ये marks पहले की भी हो सकते है इसके बाद foreign doctor वहाँ सी चले जाते है इसके बाद court में Andrew के personal doctor को बुलाया जाता है Robert इस doctor से एक incident के बारे में बुचता है एक बार Andrew ने try करने के लिए cocaine लिया था उस वक्त उसे बहुत तकलिफ हुई थी ये मरते मरते बचा था ये सब चीज डॉक्टर court को बताते है Robert यहाँ establish करता है अगर cocaine Andrew के लिए इतना खतरनाक था तो कभी भी अपनी life में फिर से लेने काओ नहीं सोचेगा वो सब को होताता है कि जबरदस्ती उसे cocaine दिया गया और उसकी date हो गई इसके बाद court में जोयना को बुलाया जाता है Robert उससे question बुछता है जोयना कहती है कि Andrew मरने से पहले वरीड था जिस तरीके से उसकी और Rebecca की relationship चल रही है इसका stress उसे आ रहा था वो जब intimate होते थे तो एक दूसरे के साथ games खेलते थे इससे Andrew के heart पर load आता था इसके बाद फिर जोयना से Frank question बुछता है वो फिर बुछता है कि तुमारी और Andrew की relationship किस तरह की थी जोयना कहती है हमारी professional relationship थी पर वो 6 साल से उसके साथ काम करती थी तो कभी-कभी ये बात करते थे Frank फिर गहता है कि Rebecca एक नई city में जाने वाली थी एक दूसरे से पैर करते थे तो शायद इस बात का उसे stress आया था Frank यहाँ प्रूफ करना चाहता है काम का लोड रेवेका के जाने का दुख ये सब Andrew के लिए जादा हो गया इसी वज़े से शायद उसे heart attack आया Frank के पास जोएना के खिलाफ कुछ reports है ये कोर्ट में दिखाता है जिससे प्रूफ होता है कि जोएना एक drug addict थी वो जोएना से पुछता है कि क्या तुमने अपने boss को ए drug supply किये थे जोएना आप जो भी कहेगी इतना ज़्यादा hold नहीं करेगा Rebecca के खिलाफ अब ज़्यादा कुछ वो नहीं बोल सकती है आज की हीरी बहुत ही अच्छी गए Rebecca और Frank फिर celebrate करने के लिए आते है Frank Rebecca से पुछता है कि जब तुम पहली बार Andrew से मिले थी तो तुम्हें वो अच्छा कैसे लगा था Rebecca कहती है कि मैं पूरे रूम को देखती हूँ वहाँ मुझे जो अच्छा लगता है उसे हम चूज कर लेती हूँ Andrew के साथ भी ऐसा ही हुआ था Frank फिर Rebecca को इस रूम को देखने के लिए भी कहता है वो सब आदमी ओपर नजर डालती है Frank उसे पूछता है कि तुम्हें कौन पसंद आया पर वो उसे बताना नहीं चाहती है यहाँ पर हम देख सकते हैं कि एक दूसरे के साथ यह flirt कर रहे थे Frank Rebecca को घर छोड़ने के लिए आया Rebecca डारेकली उसे पूछ लेती है क्या तुम सोच रहे हो कि अगर हम इंटिमेट हुए तो यह कैसा रहेगा Frank कहता है कि मैं तुम्हारा लॉयर हूँ यह गलत होगा यहाँ से वो निकल गया पर गाड़ी उसने स्टार्ट नहीं की वो Rebecca के घर को ही देखता रहा उसने देखा तो Rebecca ने अपना डोर ओपन रखा है अपना माइंड जेंज कर लिया और घर में वो पहुच गया इसके बाद यह करीब आगकर इंटिमेट हो गए Rebecca जिसके साथ भी इंटिमेट होती है तो उसके साथ गेम खेलती है इसी तरीके से वो फ्रैंक के साथ भी खेलती है इस वज़े से फ्रैंक के बॉड़ी पर पूरे मांक्स आ गए थे यह वो अगले दिन शावर लेते होए नोटिस करता है उसकी वाइव भी आसपास थी तो यह देखकर वो डर गया अपने आपको उसने कवर कर लिया इसके बाद फिर से हमें कोट दिखाया जाता है इसमें रॉबर्ट अंड्रू के डॉक्टर से ही अब बात कर रहा है उसे पुछता है कि रेवेका और एंड्रू यह दोनों तुमारे पेशन्ट है कभी रेवेका ने एंड्रू के बारे में तुमसे पुछा था डॉक्टर कहते हैं कि हाँ एंड्रू अमेर था और हमारे सोचल पेजिस भी हो था यहाँ पर वो कहना जाता है कि रेवेका को एंड्रू के हार्ट कंडिशन के बारे में पता था इसके बाद Frank डॉक्टर से question पूछता है क्या कभी Rebecca के साथ तुम्हारी कुछ relationship थी वो सबको कहता है कि Rebecca और डॉक्टर एक दूसरे को date कर रहे थे जब Rebecca ने डॉक्टर से break up किया तो बहुत ही upset हो चुका था उसने उसे धमकी भी दी थी उसने कहा था कि तुम्हारी लाइफ में destroy कर दूंगा और Frank कहता है कि यही करने की कोशिज डॉक्टर कर रहा है आज की hearing भी बहुत अच्छी गए Rebecca बहुत ही खुश है तो Frank और वो पार्किंग में ही intimate हो जाते है इसके बाद next hearing में हम देख सकते हैं कि Robert ने एक नया witness लाया हुआ है इस witness के बारे में Frank को नहीं पता था इसे हो objection लेता है पर judge मानती नहीं अब यह witness testimony दे सकता है इस witness का नाम Jeffrey है Jeffrey और Rebecca की भी एक दुसरे के साथ relationship थी इसके बारे में Robert question पुशता है Jeffrey कहता है कि Rebecca की साथ उसकी relationship बहुत intense थी जब भी यह intimate होते थे तो Rebecca हमेशा उसे push करती थी Rebecca के passion को कभी भी match नहीं कर पाता था Jeffrey का भी age जादा है और उसे भी heart condition थी तो उसके heart पर भी load आना start हो गया था उसने फिर अपने heart की surgery की तो उसके बाद Rebecca उसे छोड़ कर चली गई वो गयता है कि Rebecca को हमेशा control में रहना अच्छा लगता है इस testimony की वज़े से Rebecca के लिए case hard हो चुका है अब सब लोग समझते हैं कि हर बुड़े आदमी को Rebecca फसाती है उसे मारने का plan मनाती है जिससे उसे सब कुछ property वगरा मिल जाए court होने के बाद जब Frank Rebecca से बात करता है तो बहुत ही घुसा है वो गयता है कि तुम्हें मुझे ये सब बात बतानी चाहिए थी उस पर शक करने लग गया है वो गयता है कि तुम्हारा type या लग है उसे अपनी गलती का भी realization होता है वो गयता है हम दोना में कोई भी relationship अब नहीं रह सकती इस सब situation को professional रखना जाता है जब रात में Frank अपनी wife से मिलने के लिए आता है तो उसकी wife उस पर चिड़ी हुई है Frank उसे पूछता है कि क्या हुआ तो गहती है कि लोग बाते करने लग गये है यह town small है और Rebecca के घर के सामने हमेशा Frank की गाड़ी दिखती है आज Rebecca का Frank के लिए call भी आया था इससे Frank की wife को शक चला गया है और उस पर वो नाराज है Frank के body पर जो marks थे यह भी उसने देख लिये थे उसे confront करकर कहती है कि तुम ऐसा कर कैसे सकते हो Frank admit कर लेता है और उसे sorry कहता है उसकी wife गुसा है और वहां से वो चली जाती है Rebecca की वज़े से उसके marriage में problem आ गया उसे वो बहुत गुसा है वो गुसे गुसे में Rebecca के घर आता है तुमने मेरी wife को बोला क्या तुम अपने आपको समझती क्या हो Rebecca कहती है कि तुम गुसे में चले गए थे क्या तुम अभी भी मेरे साथ काम करना चाहते हो या नहीं यह पूछने के लिए मैंने call किया था Frank उस पर अभी भी believe नहीं करता वो जा रहा था पर Rebecca उसे tease करने लग जाती है यह दोनों फिर intimate होते हैं intimate होते वर Rebecca Frank के हाथ हतकिडियों से बानने वाली थी पर Frank न ऐसा नहीं होने दिया इस बार Rebecca की ही हाथ उसने बान दिये इसके बाद next in one देखते हैं कि Frank का कली सब evidence को जाच रहा था इसमें उन्हें एक वीडियो टेप मिली जिसमें दिख रहा है कि Joanna के साथ Andrew intimate हो रहा है Joanna ने कहा था कि Andrew और उसकी relationship strictly professional है इसके बाद ये प्रूव हो सकता है कि Joanna के पास भी एक motive था अगली hearing में Frank Joanna से question पुछता है इतने साल तुमने एंडु के लिए काम किया था उसने अपनी will में 250K डॉलर्स तुमारे नाम किये थे जब Rebecca से हो मिला तो उसने will change कर दी इस सबसे तुम्हें किस तरह से feel हो रहा था Joanna कहती है कि इससे मुझे ज़्यादा कुछ फरक नहीं पड़ा Frank को Joanna और Andrew के बारे में जो भी पता चला है ये सब कुछ वो quote को बता देता है वो argument करता है कि जब Joanna ने Rebecca और Andrew को एक साथ देखा तो जेलेस हो गई थी उसने फिर Andrew को मार डाला और Rebecca को फ्रेम करने की कोशिश की Joanna अल्डेडी ड्रग एडिक्ट थी तब उस पर और भी ज़्यादा शक जाता है अब फिर से इनके केज जितने की चांसेस बढ़ गए है Rebecca Frank से कहती है कि मुझे तुम टेस्टीमोनी देने दो मैं सब कुछ क्लेर कर सकती हो Frank कहता है कि इसकी जरुद नहीं पड़ेगी बगर जोएना नहीं सा किया तो इसमें रिस्क है पर फिर भी वो Frank को मना लेती है Rebecca अपनी टेस्टीमोनी में कहती है कि Andrew से मैं प्यार करती थी हमेशा उसका खैल रखती थी इन दोनों ने कभी शादी नहीं की क्योंकि Andrew का अल्डेटी बहुत सारे डिवास हो चुके थे Rebecca कहती है कि जो भी चीज़े हम बेड में करते थे ये Andrew को अच्छी लगती थी इसलिए हम करते थे वो खोद ये सब चाहता था जिस रात Andrew की डेथ हुई थी उस रात के बारे में पताती है कहती है कि मैं उसके घर आई हम इंटिमेट हुए और उसके बाद वो चली गए अगले दिन उसे पता चला कि Andrew की डेथ हो चुकी है Andrew की विल के बारे में तो उसे पता ही नहीं था इस पर Robert objection लेता है कहता है कि तुम Andrew के डॉक्टर के पास ही जाती थी तुमारा Andrew और डॉक्टर इन दोनों के साथ अफेर था यह सब एक कोइंसिदनस नहीं हो सकता Rebecca बोलती है एक छोटा सा टाउन है अगर मैंने रिलेशन लगाना स्टार्ट किया तो शायद मैं तुमसे भी रिलेटेड हो सकती हो Robert कहता है कि तुम हमेशा ओल्ड और रिच लोग को डेट करती हो इन सब को हार्ट कंडिशन होती है इन्होंने पहले जौफरी को कोड में बुलाया था जिसमें उसने कहा था कि जब वो Rebecca से मिला तब उसने अपनी विल चेंज कर दी थी इसके डेफेंस में रेवेगा कहती है कि मुझे स्टॉंग और कॉन्फिडन में पसन है मुझे ऐसा कोई अच्छा लगता है जो एक्स्परिमेंट करने के लिए रेडी हो जनरली ओल्ड मैन ये सब क्राइटिरा कंप्रिट करते है इसी वज़े से उने डेट करती है जोबर्ट कहता है जब तुम्हें जोफरी के हार्ट कंडिशन के बारे में बता चला तो तुमनें उसे छोड कुदिया रेवेका बोलती है कि वो मुझे पर चीट कर रहा था एक्च्वल में जोफरी गे है ये भी वो कोड को बताती है इस कोड रूमें जोफरी भी था वो हुमेलेटेड होकर वहा से चला जाता है रेवेका पर जो भी आरोप लगाए जा रहे थे ये सब अब उसने क्लियर कर दिया है जो रिफी डिसीजन लेती है रेवेका इनोसेंट है ये जितने के बाद रेवेका बहुत खुश है अब ये केस खतम चुकी है तो रेवेका फ्रैंक के पास आती है कहती है तुमने तो मुझे भी बिलिव करवा दिया कि मैं मर्डरर नहीं हूँ तो उभेका और दॉक्टर इन दोनमें रिलेशनशिप थी इनका हमेशा से फ्लान था कि एक भुडे अमेर लोग को फसाएंगे और मरने के बाद उसकी सब प्रॉपर्टी वो ले लेंगे तो इसी वज़े से उसने Rebecca को Andrew और Joffrey के बारे में पताया था जब Rebecca और डॉक्टर बात कर रहे थे तब ही Frank वहाँ आ गया उसने सब कुछ figure out कर लिया है तो कहता है जो drugs तुमें मिले थे यह भी शायद doctor नहीं supply कियोंगे court में भी एक दूसरे के खिलाफ तुम रहे जिससे किसी को भी शक ना जाये यह सब प्लान figure out करकर Frank बहुत इंप्रेस्ट है Rebecca Frank को भी उल्लू बना रही थी डॉक्टर को Frank और Rebecca के बारे में नहीं पता था उससे रियलाइज होता है कि Rebecca सिर्फ उसे यूज़ कर रही थी यह सब जानकर रोडिस्टर हो जाता है Rebecca से मार डालना चाहता है Rebecca को मार रहा था तो Frank और उसमें फाइट होती है Finally Rebecca पर गोली चला कर उसे मार ही डालता है बाद में सब पुलिस विकराते हैं और डॉक्टर को अरेस्ट करते हैं यहाँ पर रोबर्ड भी है Robert Frank से कहता है कि आखिर जस्टिस हो ही गया इसी तरी के से मुवी एंडो जाती है